दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कमपैरदन करेंगे Moto Edge 40 Neo स्मार्टफोन को Samsung Galaxy F54 स्मार्टफोन के साथ में और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्लेगी तो आपको बता दो की Moto के अंदर हमें 6.55 इंचिस की Full HD Plus Card PO LED डिस्प्लेगी है जो की 144 Hz के Refresh Rate को स्पोर्ट करती है और वहीं दूसरी तरफ Samsung के अंदर हमें 6.7 इंचिस की Full HD Plus Super AMOLED प्लस डिस्प्लेगी है जो की 120 Hz के Refresh Rate को स्पोर्ट करती है यानि कि दोस्तो डिस्प्लेग आपर बहीं कंटेंड वोचिंग के साफ से ना दोनों स्मार्टफोन की एकदम बढ़िया वाली है आप दोनों फोन के साथ में कर पाएंगे उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी लेकिन दोस्तो अगर आपको फोन के अंदर बिल्कुल ही हाईयर रिफ्रेश रेट चाहिए ना भाई तब आप यहाँ पर डेफिनेटली मोटो की तरफ ही जरूर से जाईए क्योंकि इस फोन के अंदर हमें 144 Hz का हाईयर रिफ्रेश रेट मिल रहा है भाई अपरेटिंग सिस्टम के अगर हम बात करें तो मोटो फोन यहाँ पर आउट ओडा बोक्स अंडर थार्टिन के साथ में आता है और इस फोन में आपको दो साल के अंडर अपडेट्स और तीन साल के स्क्योर्टी अपडेट्स मिलेंगे और यह स्मार्टफोन नियर स्टोक अंडरोड पर बेजड है वहीं दूसरी तरफ सैमसंग का फोन भी आउट ओडा बोक्स अंडरोड थार्टिन के साथ में आता है लेकिन अगर आपको फोन के अंडर जादा एंडरोड और सेक्योर्टी के अपडेट्स चाहिए ना भी तब तो आप यहाँ पर डेफिनेटली सैमसंग की तरफ ही जरूर से जाईए और chipset की अगर हम बात करें तो Moto给我 की अंदर हमें डायमन सेटी 7030 5G chipset दिया गया है जोकि 6 नानोमिट़ टेक्नोलजी पर बेजड है वहीं दूसरे तरफ सैमसंग के अंदर हमें Exynos 1380 5G chipset दिया गय जोकि 5 नानोमिटर टेक्नोलजी पर बेजड है वैसे तो दोस्तो डे टू डे पर्फोर्मेंस के मामले में आपर दोनों स्मार्टफोन बढ़िया हैं लेकिन अगर आपको बढ़िया वाली गेमिंग भी करनी है न वहीं तब आप यहां पर डेफिनेटली मोटो की तरफ भी जरूर से जाईए क्योंकि इस फोन के अंदर हमें Diamond City 7030 मिल रहा है वहीं जो की अच्छा ली गेमिंग आपको करवा देगा और दोस्तों अगर आप इन दोनों फोन्स में ते किसी वाले कोई बाई करना चाते हैं न तो लिंक में ने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है वहाँ से जाकर अपिने भाई कर सकते हैं और अब बारी आती है भी back camera setup की तो Moto phone के back में डियूल camera का setup दिया गया है वहीं दूसरी तरफ Samsung के back में हमें triple camera का setup देखने को मिल जाता है और सबसे पहले हम बात करेंगे Moto की तो इस phone का main camera है 50MP का Ultra Wide Plus Macro Plus Depth camera है 13MP का वहीं दूसरी तरफ Samsung phone का main camera है 108MP का Ultra Wide camera है 8MP का और जो Macro camera वो है 2MP का और आपको बता दो दोस्तों दोनों phones का जो back camera setup है न बही एकदम बड़ी आली photos आपकी click कर देगा बही camera samples आप दोनो phones के screen के ओपर देख ही पा रहे हैं कि कितनी बड़िया तरीके से दोनो phones के camera setup ने detailing को capture किया है और दोस्तों अगर हम बात करें video stabilization की तो दोनो phones यहाँ पर OIS plus EIS technology को भी sport करते हैं front camera के अगर हम बात करें तो दोनो phones के front में हमें 32 megapixel का selfie camera दिया गया है बही selfie lovers के साफ से यहाँ पर दोने smartphone बड़ी हैं बही अच्छे आली selfie photos आप दोनो phones के front camera से भी click कर पाएंगे उसमें भी आपको कोई दिक्कत ने आएगी और maximum video recording आप दोनो phones के front और back camera से 4K तक at 30fps पर कर सकते हैं बैटरी department के अगर हम बात करें तो moto phone के अंदर हमे 5000 mAh की बैटरी दी गई है जो कि 68 watt की fast charging को sport करती है वहीं दूसरी तरफ Samsung के अंदर हमे 6000 mAh की बहुत बड़ी बैटरी दी गई है जो कि सिरफ 25 watt की fast charging को sport करती है decision दोस्तों आपको लेना है कि आपको बड़ी बैटरी अला स्मार्टफोन लेना है या फिर ज़्यादा fast charging वाला और network connectivity के अगर हम बात करें तो दोनों phones यहाँ पर टूली 5G connectivity के साथ में आते हैं साथी दोनों phones NFC को भी sport करते हैं लेकिन अगर हम बात करें 3.5mm jack की तो हमें दोनों phones में किसी में भी नहीं दिया गया और अब बारी आती है भई speakers की तो यहाँ पर moto का phone stereo speakers के साथ में आता है वहीं दूसरी तरफ Samsung phone सिरफ single speaker के ही साथ में आता है और security के लिए में Moto phone के अंदर under display fingerprint sensor plus face unlock दिया गया है वहीं दूसरी तरफ Samsung के अंदर हमें side mounted fingerprint sensor plus face unlock देखने को मिल जाता है और अब last में हम बात करते हैं दोनों phones की pricing की तो आपको बता दू कि Moto phone के 8 plus 128 GB variant की pricing है 24,000 पे वहीं दूसरी तरफ Samsung phone के 8 plus 256 GB variant की pricing है 30,000 पे और अगर मैं यहाँ पर अपना point of view दूना भी इन दोनों smartphone के लिए तो देखे दोस्तों अगर आपको वो phone चाहिए जिसमें charger in the box मिल रहा हूँ और साथी curve display भी चाहिए तो आप यहाँ पर definitely Moto की तरफ ही जरूर से जाहिए लेकिन वहीं दूसरी तरफ दोस्तों अगर आपको Samsung की brand value के साथ से एकदम बढ़िया phone चाहिए तब आप यहाँ पर definitely Samsung की तरफ ही जरूर से जाहिए तो बस दोस्तों यही था मेरे को 16 अपिनियन्स इन दोनों smartphone के लिए